अंटी टेरिस्ट ओपरेशन्स की कारवाई 2020 के दोरान चल रही है उसमें आज फिर एक कामजायब ओपरेशन शेराबाद तराल में हुआ जिसमें हेजबल मजाय दिन के तीन टेरिस्ट मारे गए हमाद खान के उस हेरिया में मारे जाने के बाद जो सबसे खतरनाक पैरिस्ट वहाँ पर ओपरेट कर रहा था और जिसने हेजबल मजाय दिन की उस जगा में कमांड ली थी जहंगीर वो भी उसमें शामल है और उसके साथ दूसरा जो राजा मकबूल और तीसरा सदात दो तराल के रहने वाले हैं और तीसरा बिज बिहारा का रहने वाला है काफी बड़ी तदाद में इन से असलाव निशन भी पकड़ा गया है जांगीर खुंखार किसम का तंकी रहा है और इसने राजा मकबूल के साथ कम से कम आठ ऐसी टेरर वारदातों को अंजाम दिया जिनकी वज़ा से अलाके में बहुत ज़्यादा खौफ और टेरर का महौल था दो सिविलिन के लिंग भी इसकी अंदर शामल हैं जो इसने राजा मकबूल के साथ मिलके करी मराजदिन जर्गर की किलिंग हुई थी उसमें जे शामल था और उसके लावा गुलाम नभी मीर जो त्राल के रहने वाले हैं सिविलियन उसकी किलिंग की थी इसमें भी जे शामल था उसके लावा जब अब्रोगेशन ऑफ 370 के बाद का जो महौल रहा उसके दुरान केमिस्ट की शॉप को आग लगाना एक ट्रक को जलाना जगा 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 पर थ्रेटनिंग पोस्टर्स लगाना और लोगों को धंकियां देना लोगों की मारपीट करना एक मस्जद को आग लगाना जो अमीरबाद तराल में मस्जद को आग लगी थी वो भी इसी का कारणामा था इसके लावा पुलीस के जवान पर अटैक किया और आर्मी के जवान पर भी एक जगा पे अटैक किया इस तरह की और भी बहुत सारी कारवाईयां जिसमें जांगीर जिसको उमर मुक् कुल जो लर्गा मातराल का रहने वाला है दोनों ने मिलके की थी और पिछले कुछ अर्से से सदात जो विज बिहाड़ा का रहने वाला है वो भी इस टैरर आउटफिट का हिस्सा बना था और गो भी बहुत सारी कारवाईयों में शामल था कुल मला के अभी तक जो 2020 का एंटी और आठ उपरेशन हमारे जहां कश्मीर में हुए दोनों जगह पर मिला करके 19 टैरिस्ट जहां पर निटलाइज किये गए कश्मीर में और चार टैरिस्ट जो हैं वो जमू रीजन में मारे गए इसके लावा जो टैरर मॉडियूल्स आप जानते हैं कि बता पार्क में फैंकने वाला एक ग्रूप आया था शेरगड़ी एरिया में वो भी पूरे का पूरा ग्रूप पकड़ लिया है उससे पहले पांच लोग जो जैशे महम्मद के साथ वबस्ता थे शिर्नगर सिटी के अंदर उन्होंने लग लग जगह पे गरनेड फैंके थे और बहुत कोई फदाइन कारवाई का सिल्सला जो हो शबी जन्वरी के आसपास इनोंने प्लैन किया था इसके लावा जो ओजी डवल्यू जो इनका स्पोर्ट स्ट्रक्चर है जो इनको मदद करते हैं इनके रोजमरा के काम कारवाई में 40 के करीब वो लोग भी पकड़े गये हैं मगर इसके साथ जो एक सुख़द बात जो अच्छी बात ये भी है कि बहुत सारे नौजवान लड़के जो घर छोड़के निकल जाते हैं और गरवालों कुझे कहके निकलते हैं कि हम लोग टर्रिस बनने के लिए जा रहे हैं उस तरह के आठ लड़के हम लोग वापस ला करके इसके साथ जो नइट कर चुके हैं जो बहुत अच्छी बात है और इसके दोरान जो मिल्टन स्रेंट्स को जैन करने वालों की तदाद है वो भी पहले के मकाबले में अब ना के बराबर है बहुत कम है ये भी एक बहुत अच्छा ट्रेंड है बहुत अच्छी बात है दूस लिट्रल डैमेज जो है वो किसी तरह का किसी सूरत का किसी भी उपरेशन में नहीं हुआ यह हमारे लिए खुशी की बात है और हम चाहते हैं कि इसी तरीके से जो उपरेशन का सिलतला है और नीट एंड कलीन रहे और भी तसली की बात है कि जो जहां पर दुकान, बिगनस, ट् कि जो रोटीन की चीजे हैं, रोटीन की लाइफ में नॉर्मल तरीके से चले, उसमें पोलीस की तरफ से, फोर्स की तरफ से जतनी मदद कर सके, मदद करें, फोर्स बहुत अच्छे से, रिस्पॉंसिबल तरीके से अपने आपको कन्ड़क्ट कर रही हैं, यह भी बहुत एलसी के उपर सीज़फायर वाइलेक्शन्स का सिलसला जो बराबर चल रहा है पिछले कुछ अर्से से और पहले के मुकाबले में सीज़फायर वाइलेक्शन्स बहु जादा बड़ी है उस तरह की हरकतें अभी भी जारी हैं कल भी घगवाल के एरिया में कठुआ में पाकिस्तान की तरफ से एक ड्रोन हमारे टर्टरी में आई थी जो लगपग ग्यारा से बारा मिनट बीएसफ की पिकट से उपर से क्रॉस करी बीएस अपने जवाबी कारवाई में जब फैरिंग करी तो उन्होंने ड्रोन को वापस वहां से विड्रा किया है इस तरह की हरकतें जो हैं अभी उस एरिया में चल रही हैं सीजफायर की वाइलेशन में दुचार रोज पहले रिजौरी पुंच के सेक्टर में सिवलियन कैज्वल्टी भी हुई और आर्मी का जवान भी शहीद हुआ इस तरह की हरकतें भी पाकिस्तान की तरफ से चल रही है और उनकी कोशिश है कि वो बाजापता जो एलसी को एक्टव रखें एलसी को गर्म रखें और बॉर्डर को गर्म रखें और सीजफायर वाइलेशन के दरान टेरिस को जहां पर उदर से पुशिन करें उनकी कुछ कोश्चें कामजाब भी हुई पिछली बार नगरोटा में जो उनकाउंटर हुआ था उसी रोज हिरा नगर सामा की बेल्ट से ये टेरेट आउट टेरेस ग्रूप जो है वो क्रॉस करके इस तरफ आया था और तीनों के तीनों उसमें मारे गए थे जो ट्रक का ड्रेवर और कंड़क्टर उनको जहां पर लेके आ रहे थे वो उसमें जिंदा पकड़े गए थे उसके बाद एनाईय को केस की तप्तीश दी गई और तप्तीश अभी भी रहा है मैं इसके साथ साथ जे भी कहना चाहता हूँ कि अवाम की तरफ से अच्छी खासी कोपरेशन सब जगा पर मिल रही है लाइन डॉपर को मेंटेन करने में और जहांकि जो हलात हैं उनको और बेतर करने में उसके लिए हम अपने लोगों को और आप सब को शुक्रिया कहना चाहते हैं